आज हम सिखने वाले हैं MS Word में किस तरीके से पासपोर्ट साइज बनाते हैं फोटो वो भी कुछ इस तरीके से तो अगर आप भी सिखना चाहिते हैं तो हमारे इस वीडियो को पूरा लाज तक देखिए और सीखिए MS Word में फोटो किस तरीके से बनाए जाते हैं पासपोर्ट साइज आज तक आपने देखा होगा कि आप एड़ फोटो सॉप में ही फोटो को बनाते थे पर आज आप सीखेंगे कि किस तरीके से फोटो सॉप से भी जल्दी फोटो सॉप से भी तुरंत बनेंगे MS Word में पासपोर्ट साइज फोटो आपके तो अगर आप इसी तरीके से डेली वीडियो देखना चाहते हैं क्योंकि हम अपने इस चैनल पर डेली एक वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं जो आपकी नौलेज को बढ़ा देती है तो इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और सीखते हैं कि एड़ फोडो सॉप से जल्द इसमें किस तरीके से फोडो बन जाते हैं पास्पोर्ट साइज तो इसको हम कंट्रोल एंड करते हैं और यहां से हम अपना MS Word ओपन कर लेते हैं तो यहां से हमारा Microsoft Word ओपन हो चुका है अब हमको बनाना है अपना पास्पोर्ट साइज फोटो तो उसके लिए हमको लेना होगा पेज लेंड पर जाएंगे और यहां से हम थे साइज लेंगे यहां से आएंगे सब से नीचे 46 दिया होगा 46 कर लिया यह हमारा प्रोटेड है इसकोabile कर लेंगे यह लेंड head स्केप हो गया और हल्का साइज यहां से देखो यह Boss आगर Plus करेंगे तो हीहांसे यहां से आपका पेज हो जाएगा बड़ा हो जाएगा और Minus करेंगे तो इतो पेज आते हो जाएगा यह हमारा Passport Caize फोटो बनाने-दिए 4-6 page आ चुका है ठीक है आप जाएंगे हम insert पे क्योंकि हम को लेना है photo जो सा हमको बनाना है passport size तो यहाँ पे picture पर click करेंगे picture पर जैसे ही हमने click किया और यहाँ से आपका जहाँ पर भी photo हो desktop पर हो या कहीं पर भी हो आप उसे निकाल सकते हैं और लगा सकते हैं तो यहाँ से हमने यह photo ले लिया ठीक आप इसको उठा के कोने पर एं यह क्या हुआ यह नहीं जा रहा है तो उसके लिए यह चिपक चुका है अपने इस page पर तो यह अकसर problem आती है अगर आप नया picture यहाँ पर insert कराते हैं तो घबडानी की कोई बान नहीं सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ format में अगर आपका picture पर किलिक होगा तो automatic आपका format option आपके सामने दिख जाएगा तो यहाँ से format पर जाएंगे और यहाँ से जाएंगे text वर्पिंग में इस पर किलिक करेंगे और यहाँ in front of text इस पर किलिक कर देंगे अब हम photo को कहीं पर भी ले जा सकते हैं यह देखो कहीं पर भी आप उठा के इसको ले जा सकते हैं यह हो गया अब इसका main काम क्या आया कि हमने in front of text कर लिया हमारा photo तो बिल्कुल यानि कि किलियर है passport size बनाने के लिए बट अगर आपका extra part हो photo में तो वो कैसे क्योंगे passport size photo बनाने के लिए हम photo तो खीच लेते हैं पर ज़्यादा तर इंदर का side का आ जाता है या पूरे हाथ आ जाते हैं तो उसको crop कैसे करते हैं वो भी जान लेते हैं तो हम photo पर करेंगे click और सब से इंदर last में आएंगे right की तरफ आप देखेंगे crop का एक option आपको दिख रहा होगा crop वाले पर जैसे ही click करेंगे ये हमारा photo एटोमेटिक cropping के लिए select हो जाएगा अब इसको हलका सा हम इस तरीके से तो यहां से हो चुका है अब photo के उपर click करेंगे अब लेंगे हम photo का size तो सब से इंदर देखें आएंगे height और width तो यहां पर size हमको लेना होगा 1.6 उसके बाद width में आएंगे यहां से लेंगे 1.29 इंटर कर देंगे अब यह हमारा passport size का यानि photo का size आ चुका है ठीक है यह हमारा आ चुका है हलका सा उपर उठा के इसको रख देंगे उसके बाद इसमें लगाना है हमको border तो यहां आएंगे यह देखो format पर click होना चाहिए photo पर click करेंगे तो automatically आपका picture border so करेगा तो यहां पर सबसे नीचे आएंगे ठीक है यहां पर आप जैसे ही जिस यानि ओर्ड लाइन वाले पर आप mouse को ले जाएंगे बिना click किये हुए mouse को ले जाएंगे automatic आपका यहां से show करेगा किस तरीके से आपका picture का border लग रहा है तो यह वाला हम ले लेते हैं गटाना या बढ़ाना हो तो उसके लिए भी इसमें option दिया हुआ है यहां आएंगे home के पास और इस पर देखिए यह लिखा हुआ brightness brightness पर click करेंगे इतने option आपके खुल जाएंगे आपको click नहीं करना है आपको shrimp mouse उसके उपर ले जाना है अब यह देखो आपका photo का brightness बढ़ रहा है और घट रहा है तो आपको जैसा आपके photo set हो उस तरीके से ले लेते हैं और उसके बाद नीचे आते हैं contrast ठीक है यह देखो contrast आ गया अब आप इसको जैसा भी आपको सही लगे वैसा कल लेंगे ठीक है यह हो गया इतना अब हमको इसकी copy बनाना है ठीक है तो यहाँ से हम keyboard से control shift प्रेस करेंगे और keyboard से control shift hold करके रखेंगे mouse से इसको इस तरीके से drag करेंगे दूसरा भी drag करेंगे और तीसरा चोथा भी drag करनेंगे अब keyboard से control shift hold रहने देंगे और चारो फोटो पर एक एक बार किलिक कर देंगे चारो फोटो हमारे सिलेक्ट हो गए अब माउस की ही साहिता से और कीबोर्ड से आपके कंट्रोल सिफ्ट हॉल्ड रहना चाहिए ठीक है इसको पकड़के नीचे हम ड्रेक कर देंगे यह हमारे कितनी आसानी से बन चुके है पासपोर्ट साइस फोटो एमेस वर्ड में तो देखा आपने कितना आसान था और कितनी जल्द आप बिल्कुल वन सिकेंड में आप बना सकते हैं जब आप बनाने लगेंगे आपकी प्रेक्टिस हो जाएगी एक दो बार ही में आपको बनाने लगेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से तो यह हो गया हमारा 4-6 और काफी लोग कहेंगे 4-6 हमको कहा A4 साइज में प्रिंट करना होता है तो उसके लिए भी हम बता देते हैं हम जाएंगे नियू पे पेज ले आउड में यहां से साइज यहां से लगा लो A4 ठीक है और इंसर्ट इंसर्ट पर गए पिच्चर पे जिसे की अभी हम पिच्चर लेकर आए थे क्योंकि होता किया नए लोग होते हैं तो उनको A4 साइज ही में फोटो पेपर उनके पास होता है तो वो कनफ्यूज हो जाते हैं कि फोटो पेपर पे हम फोटो यानि कैसे प्रिंट करें तो उनके लिए प्रोब्लम अक्सर यह आ जाती है तो यह हमरा फोटो आ चुका है यहां से फॉर्मेट पे गए और in front of text किया और यहां से इसका size ले लिए 1.6 और width में आए यहां से ले लिए 1.3 यह आ चुका है इसको उठाके इंधर कर देंगे और यहां से इसका border select कर लेंगे ठीक है इसकी contrast brightness और keyboard से control shift और बस ड्रेक करके आप खीजते जाएए इसको भी किलिक कर लेंगे तो यहां से double आपके निकल आएगे यह देखो फिर इसको पकड़के खीज देंगे तो आपके double निकल गए इक्स्ट्रा हो जाए तो इसको आप delete कर देंगे ठीक है तो यह देखो आपके photo बन चुके है passport size जैसा आप बनाना चाहते थे तो यह वीडियो आपको कहसी लगी comment करके ज़रूर बताए और आप इसको print करना भी सीख लेते हैं वह भी बहुत थी जरूरी है तो file पर जाएंगे हमने photo तो तयार कर लिए file पर जाएंगे file पर print और print with preview पर click करेंगे अब यह देखो हमारे सामने page बनके आ गया photo print करने के लिए ठीक है यहां से page का margin नेरो कर लेंगे तो यहां से आप चेक कर सकते हैं किस तरीके से आपको photo को print करना है ठीक है अब यह बराबर हो गया अब यहां से print करेंगे यहां से printer printer आप चूश कर लेंगे आपका जो लगा हो आल पर लगा रहने देंगे और यहां से number of copy तो वन ही copy पर निकलेगा तो यहां से ok कर देंगे आपका जो भी printer लगा होगा print आपका बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आए होगी कुछ नई interesting वीडियो के लिए आप comment जरूर करें मिलते हैं कुछ नई interesting से वीडियो में तो तब तक के लिए धन्यवाद